Okay, very good. A wire A and B shown in the figure are made of same material, यानी कि इन दोनों का गिवन है हमको कि वाई वाई दोनों का सेम है and having radius RA and RB respectively. The blocks between them has mass m. When the force F is mg by 3, one of the wires break. अब देखिए इसके अंदर ये तो गिवन नहीं है कि से मासलेस है या कुछ नहीं है, या मास है या नहीं, तो वी विल कंसिडर ये मासलेस है, ठीक है। अब देखिए दोनों रॉड्स को हम लोग सेपरेटली ड्रॉ कर लेते हैं। ये आर ए के लिए हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है इसके ऊपर वो M G plus M G by three लग रहा है आर ए के केस में। ऑन द अदर हैंड जो आपके पास <coughs> आर बी जो है वो आपके पास इसके ऊपर फोर्स कितना लग रहा है, सिर्फ एम जी बाई थ्री यहाँ पर लग रहा है इसके अंदर, ठीक है। तो ये कितना हो गया, फोर एम जी बाई थ्री, और ये सिंपल एम जी बाई थ्री हो जाता है, ठीक है। अब देखिए क्योंकि मटेरियल सेम है तो इनका जो ब्रेकिंग स्ट्रेस होता है ना वो सेम ही होगा, ये बात तो क्लियर है। क्योंकि मटेरियल सेम है तो हम लोग बोलेंगे कि ब्रेकिंग स्ट्रेस सेम हो जाता है इसके अंदर, राइट। तो क्योंकि ब्रेकिंग स्ट्रेस सेम हो गया तो हम लोग इधर देखते हैं ब्रेकिंग स्ट्रेस को हम लोग सिग्मा से अगर रिप्रेजेंट करते हैं तो एफ बाय ए जो है दोनों का सेम हो जाएगा। तो फोर्स कितना है भाई हमारे पास यहाँ पर, देखिए ध्यान से देखिएगा, four M G by three by pi R A square is nothing but is equals to M G by three by pi R B square, right. तो जब हम लोगों ने इसको सिंप्लीफाई किया, what we get is four by R A square is equals to one by R B square, ठीक है। इससे हमें क्या पता चला दैट आर ए जो है वो ट्वाइस ऑफ आर बी है, राइट। इसे ये पता चल गया हम लोग के पास ये एक्सप्रेशन आ जाता है। अब देखिए एक बात इंपॉर्टेंट क्या है इसके अंदर कि अज्यूम करता हूं कि अगर मैं ये आर है तो ये कितना हो जाएगा, टू आर हो जाएगा। अज्यूम किया मैंने कि आर ए आर है और ये आर, ये इनके बीच में रिलेशन है आर और टू आर का, और ये इसका मतलब ये हुआ कि इस पॉइंट पर ये टूट नहीं रहे हैं। तो अगर ये, ये वाला जो आरबी वाला पार्ट है और ये वाला रिलेशन और इससे कंपेयर करूं मैं, तो अगर ये दोनों आर ए और आर बी बराबर अगर हो जाते हैं तो ए टूट जाएगा क्योंकि वो तो पतला हो जाएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे समझने वाली कि अगर आर ए और आर बी का रिलेशन ये है तो हम लोग ये देख सकते हैं कि ए में टूट जाएगा क्योंकि वो डबल होना चाहिए था और जैसे ही बराबर होगा वो टूट सकता है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग जो हम लोगों ने देखा उसके according option number A correct हो जाता है, ठीक है। यहां पर इस क्वेश्चन की स्पेशलिटी यही आ जाती है, ठीक है।